नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं कुम्भ राशि वालों को क्या मिलेगा खास 2020 में, हम्म 21 में <laughs> 2021 में कुंभ वालों को क्या मिलेगा खास। वीडियो तो हमने बहुत पहले शूट कर दिया था, लेकिन दुर्भाग्यवश वो वीडियो नहीं पड़ पाया। हमने 12 दिसंबर को ही शूट किया था, लेकिन अब जनवरी मिड में आकर के आपको मिल रहा है, लेकिन अभी साढ़े ग्यारह महीना बाकी है, जान लीजिए। देखिए कुम्भ राशि वालों के लिए क्या मिलेगा खास हम बताएं तो शनि आपकी राशि का स्वामी बारहवें बैठा है, आपकी राशि आपके लग्न से, तो इसे लग्न और राशि दोनों से देखना होगा। कुम्भ राशि कुंभ लग्न वालों को इसे दोनों से देखना होगा। तो सबसे पहली चीज़ कुम्भ राशि वालों को क्या मिलेगा खास, शनि अपने घर का होने के कारण सबसे बड़ा फायदा आपको मिलेगा कि आप बाहरी लोगों से खूब लाभ लेंगे। चाहे आप विद्यार्थी हैं, व्यापारी हैं, प्राइवेट सेक्टर में हैं, सरकारी क्षेत्र में हैं, बाहरी लोग, घर के बाहर के लोग आपकी खूब मदद करेंगे बिकॉज ऑफ सैटर्न शनि आपकी राशि के स्वामी होकर, आपके लग्न के स्वामी होकर आपकी राशि लग्न से द्वादश हैं, तो द्वादश का एक दोष तो लगेगा, वो छीनेगा क्या खास उसमें हमने बोला है, लेकिन बाकी चीज़ों के मामले में मिलेगा खास क्या, बाहरी लोगों की खूब मदद मिलेगी आपको, उनसे बहुत फायदा होगा। और क्या मिलेगा, द्वितीय भाव पर मीन राशि पर इनकी पूर्ण तृतीय दृष्टि है, परंतु शत्रु दृष्टि है, लिहाजा आमदनी तो होती रहेगी। लग्न स्वामी होकर के ये धन भाव को देखेंगे तो पैसे तो देंगे, बट खर्चे के साथ देंगे। तो दस रुपये आने होंगे तो ग्यारह रुपये का खर्च दिख जाएगा, ये होगा। लेकिन क्या देंगे, दस देंगे, ये बड़ी बात है। और क्या देंगे, अब हम आते हैं बृहस्पति पर, जो आपके धन भाव के स्वामी हैं। बड़ी बात है ये, मतलब, और साथ ही साथ एकादश भाव के भी स्वामी हैं बृहस्पति। एक जगह से अपने से दूसरे हैं और एक जगह अपने से एकादश में है, तो बृहस्पति के द्वारा पैसा आपके पास आता रहेगा। आमदनी के जो रास्ते खोलेंगे वो बृहस्पति खोलेंगे। बुध की स्थिति लाभ स्थान पर है, जहां से बुध जब सूर्योदय हुआ था एक जनवरी को, तो बुध की स्थिति सूर्य बुध एक साथ धनु राशि में थे उस समय, तो वर्षफल में ये पंचम के स्वामी होकर पंचम को देख रहे हैं, लिहाजा विद्या और बुद्धि में उत्तरोत्तर वृद्धि करके पढ़ाई संबंधी तमाम लाभ के अवसर खोलेंगे, ये आपको खास मिल जाएगा।
लव लाइफ मार्च तक तो बहुत अच्छा मिलेगा, इसके बाद सितंबर अक्टूबर के बाद कुछ स्थिति सामान्य करेंगे, ये होना ही होना है अगर आपकी राशि या लग्न कुंभ है तो। आप देख रहे हैं कुम्भ राशि वालों को क्या मिलेगा खास, क्या देगा खास 2021। शिक्षा हो गया, यहाँ हो गया। संतान संबंधी लाभ भी मिलेगा अगर आप बच्चे के लिए प्लान कर रहे थे। आप 2020 में 19 में आपने प्रयास किया था, सफलता नहीं मिलेगी, मिली थी, तो इस वर्ष 2021 में सफलता के चांसेस मोर देन 90% बढ़ रहे हैं। एक बार पति पत्नी दोनों मिल करके कुंडली अगर हमसे अवलोकन करवा लें तो मैं मुहूर्त बता दूंगा, समय बता दूंगा कब आपके लिए इसकी प्लानिंग करनी चाहिए। लव लाइफ में क्या देंगे खास, वो हमने बताया, बच्चे के लिए बताया, पंचम भाव शिक्षा का बताया, धन का बताया, लग्न से बताया, बाहरी संबंधों का बताया। नौकरी के क्षेत्र में क्या खास देंगे? नौकरी के क्षेत्र में 2021 में दशमेश मंगल अपने घर के हैं, तृतीय भाव में बैठे हैं, मेष राशि। तो बहुत मेहनत से पूरा इसका फल और परिणाम सकारात्मक देंगे, लेकिन आप मेहनत से भाग नहीं सकते हैं, मेहनत आपसे ज़रूर करवाएंगे। ये आपके लिए एक मतलब बात है कि आपको मेहनत बहुत करना पड़ेगा। तो देख लीजिएगा, सोच समझ करके फैसले लीजिएगा, कहीं मेहनत निरर्थक ना जाए, बेकार ना जाए। आपके लिए शनि बृहस्पति आदि ग्रह मजबूती देते रहें, आपके लिए अच्छा सोचते रहें। अच्छा, मकान वाहन के लिए भी मैं बता दूं क्या देगा कि नहीं देगा। अगर आपकी राशि और लग्न कुंभ है तो वृश्चिक राशि में बैठा हुआ शुक्र और केतु कुम्भ राशि वालों के लिए चतुर्थेश होकर के बैठा है, तो अच्छी स्थिति में है। अपने घर को तो देख ही रहा है एक तरह से, एक जगह से दूसरे है, एक जगह से देख रहा है, वृश्चिक में बैठ के वृषभ को देख रहा है। तो मकान 100% बनवाएगा, लेकिन लेट बनवाएगा, अक्टूबर नवंबर में जब राहु हट जाएंगे तब जाकर के इसका संयोग बनेगा। और क्या देगा खास, और क्या देगा खास? और अच्छा स्वास्थ्य देगा। हेल्थ वाइज आप ठीक रहेंगे, मजबूत रहेंगे, बहुत परेशानी नहीं होगी, ये आपके लिए अच्छी बात रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। और कुम्भ राशि वालों के लिए सब कुछ अच्छा रहे, साल अच्छा बीते, इसके लिए हमने और भी वीडियो में बोला हुआ है।
इसमें भी बता देते हैं, उड़द की खिचड़ी का दान, शनिवार को सुंदरकांड का पाठ और बड़ों का आशीर्वाद और सात्विक आहार ग्रहण करना आप सबके लिए पूरे वर्ष अच्छा रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू. आप मुंबई में मिलना चाहते हैं तो 30-31 जनवरी को हम मुंबई में हैं और 25-26 जयपुर है, 27-28 इंदौर है, तो अपॉइंटमेंट ले लीजिए अगर आपको मिलना है तो। नमस्कार, श्री राधे।